नमस्कार दोस्तों, हमारे चैनल different moods में एक बार फिर आपका स्वागत है। दोस्तों 31 मार्च 2021 की शाम को जिस तरह से ब्याज दरें घटाई गई, उसके बाद कुछ ही घंटों में डिसीजन को वापस लिया गया। उससे एक चीज साफ होती है कि सरकार की मंशा है, उसकी प्लानिंग है कि आने वाले दिनों में ब्याज दरें कुछ ना कुछ घटाई जाएं। हो सकता है जितनी उस दिन घटाई गई थी उतनी ना एकदम से रिड्यूस की जाए, लेकिन फिर भी काफी डिक्लाइन एक बार हमें देखने को अगले क्वार्टर में मिल सकता है। तो कौन सी ऐसी सेविंग scheme है जो इस समय इन घटते ब्याज दरों के दौर में आपको बेस्ट रिटर्न्स दे सकती है? कहां, किस scheme के अंदर आप इन्वेस्ट करें कि आप लॉक कर सके अपना ब्याज की दर को, यानी आने वाले समय में अगर ब्याज दरें और घटती हैं तब भी आपकी इन्वेस्टमेंट पर कोई फर्क ना पड़े। जिस रेट पर आपने इन्वेस्ट किया है आने वाले काफी लंबे समय तक आपको उसी दर से आपका ब्याज मिलता रहे। ऐसी एक scheme है LIC की। LIC की scheme का नाम है प्रधानमंत्री वय वंदना योजना PMVVY। इस scheme के बारे में हमने एक साल पहले भी एक वीडियो बनाया था, लेकिन आज का ये वीडियो कुछ नए रूल्स के रिगार्डिंग है। सबसे पहले तो ये बता दें कि बहुत से लोगों को ये वहम है, पता नहीं उन्होंने कहां से क्या सुना है कि scheme ये बंद हो गई है, लेकिन ये प्लान, ये scheme बंद नहीं हुई है। 31 मार्च 2023 तक, 31 मार्च 2023 तक रेगुलर कंटिन्यू है। कई लोगों के सवाल कमेंट बॉक्स में हमने देखे कि शायद 31 मार्च 2021 की शाम के बाद PMVVY continue नहीं है, लेकिन ऐसा कुछ भी नहीं है। 31 मार्च 2023 तक scheme चलेगी, ये बात LIC 6 महीने पहले ही क्लियर कर चुका है। इसलिए इस तरह से घबराने की जरूरत नहीं है। और 10 साल का इसका लंबा लॉक इन पीरियड है। आपने एक बार जो रकम इन्वेस्ट कर दी, आने वाले 10 साल तक आपको उसी दर से, जिस दर पर आपने, जिस ब्याज की दर पर आपने इन्वेस्टमेंट किया है, उसी दर से आपको इंटरेस्ट मिलता रहेगा। वो इंटरेस्ट आपको एक पेंशन के रूप में मिलेगा, क्योंकि LIC का प्लान है तो वो उसे शब्द ब्याज या बोनस यहाँ नाम नहीं दे रहे हैं, वो पेंशन का नाम दे रहे हैं। और इस समय जब ब्याज दरें रेगुलर घट रही हैं, कोई दूसरी scheme इतने अच्छे interest rate के साथ में मुझे नजर नहीं आती है जो आने वाले लगातार 10 साल तक आपको गारंटीड रेट ऑफ इंटरेस्ट पर गारंटीड इनकम या कहिए कि गारंटीड पेंशन प्रोवाइड कर सके। scheme के अंदर हर इंडियन इन्वेस्ट कर सकता है जिसकी उम्र 60 साल या उससे ज्यादा की हो। अपर लिमिट कोई नहीं है, 80, 90, 100 कोई लिमिट नहीं है, लेकिन 60 साल से कम के इंडिविजुअल्स के लिए scheme नहीं है। कोई HUF, कोई फर्म इसके अंदर इन्वेस्ट नहीं कर सकती, nri भी इसमें इन्वेस्ट नहीं कर सकता। अगर आप PMVVY के अंदर इन्वेस्ट करना चाहते हैं तो या तो फिजिकली आपको LIC के किसी ऑफिस में जाना होगा, वहां पेपर वर्क की फॉर्मेलिटीज को पूरा कीजिए और आपकी scheme में इन्वेस्टमेंट शुरू हो जाएगी। लेकिन अगर आप ये इन्वेस्टमेंट ऑनलाइन करना चाहते हैं तो LIC की ऑफिशियल साइट पर जाइए, W W W dot L I C India dot in. वहाँ आपको PMVVY में इन्वेस्टमेंट का कॉलम अलग से शो कर रहा होगा, उसके अंदर उस फॉर्म को पूरा भरिए, डिटेल्स को अपनी फिल कीजिए, कुछ डॉक्यूमेंट्स आपको अपलोड करने होंगे उन्हें अपलोड कीजिए। अगर आपके पास नेट बैंकिंग है तभी आप इसको ऑनलाइन इन्वेस्टमेंट मोड को इस्तेमाल कर पाएंगे। आपके सेविंग्स अकाउंट से निकल करके पैसा आपके LIC PMVVY account के अंदर शिफ्ट हो जाएगा। दोस्तों, स्कीम के मेन फीचर्स की बात करते हैं कि आपको इसमें लंपसम अमाउंट इन्वेस्ट करना है। मैक्सिमम आप इसके अंदर 15 लाख रुपए इन्वेस्ट कर सकते हैं। मिनिमम आप इसके अंदर जो इन्वेस्ट करेंगे उसे हम आगे जाकर डिस्कस करेंगे, लेकिन मैक्सिमम जो अपर कैप है उसका 15 लाख है पर इंडिविजुअल। हस्बैंड और वाइफ दोनों इस अकाउंट को खोल सकते हैं। हस्बैंड ने अगर 15 लाख मैक्सिमम अमाउंट इन्वेस्ट किया हुआ है तब भी वाइफ 15 लाख इन्वेस्ट करके टोटल 30 लाख आप इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं। बहुत से लोगों को शंका है कि अगर उनके पास Senior Citizen Savings Scheme है तो क्या वो PMVVY में इन्वेस्ट कर सकते हैं? जी हाँ, बिल्कुल कर सकते हैं। कुल मिला के 15 लाख हस्बैंड, 15 लाख वाइफ PMVVY के अंदर और 15 लाख हस्बैंड और वाइफ अलग-अलग Senior Citizen Savings Scheme के अंदर, यानी टोटल 60 लाख रुपए भी आप दोनों स्कीम्स के अंदर हस्बैंड वाइफ मिलकर इन्वेस्ट कर सकते हैं। लमसम अमाउंट इन्वेस्ट करने के बाद आपको चूज करनी होगी पेंशन फ्रीक्वेंसी। यहाँ ये बहुत फ्लेक्सिबिलिटी से आपको मिलती है। चाहे तो आप इसकी हर महीने पेंशन लें, चाहे हर 3 महीने बाद यानी क्वार्टरली लें, चाहे तो हर 6 महीने बाद लें और चाहे तो एक साल बाद भी ले सकते हैं। जितनी आपकी पेंशन फ्रीक्वेंसी डिलेड होगी, यानी कि अगर आप एक महीने बाद हर महीने यानी कि पेंशन चाहते हैं तो आपकी ब्याज की दर रहेगी 7.40%। अगर आप क्वार्टरली पेंशन चाहते हैं तो ब्याज की दर रहेगी 7.45%। अगर आप हाफ ईयरली यानी 6-6 महीने बाद इकट्ठी पेंशन लेते हैं तो ब्याज की दर रहेगी 7.52%। और अगर आप एक साल बाद इकट्ठी पेंशन लेना चाहते हैं, हर साल साल बाद लिया करेंगे, तो 7.66% आपकी रेट ऑफ इंटरेस्ट रहेगा। लेकिन एक साल के बाद वो आपको पे आउट मैंडेटरी लेना ही होगा। वो ऑटोमेटिकली या तो आपके सेविंग्स अकाउंट में अगर आपका अकाउंट लिंक्ड है तो उसमें ट्रांसफर कर दिए जाएंगे, अदरवाइज आपको चेक उसका लेना ही पड़ेगा। इन केस कि आप वो चेक या पेमेंट किसी भी मोड में कलेक्ट नहीं करते हैं तब आपको उस रकम के ऊपर फर्दर कोई कम्युलेटिव इंटरेस्ट नहीं दिया जाएगा। दोस्तों, जैसा कि इस समय आपकी स्क्रीन पर आ रहा है, सबसे पहले हमने शो किए हुए हैं रेट ऑफ इंटरेस्ट, उसके बाद है फ्रीक्वेंसी जो आप मंथली, क्वार्टरली, हाफ ईयरली या ईयरली लेंगे। कहने का भाव यह है कि मिनिमम जो इसके अंदर आपको पेंशन मिलती है वो एक हज़ार रुपये है प्रति माह। अगर आप इसी पेंशन को क्वार्टरली लेंगे तो तीन हज़ार, हाफ ईयरली लेंगे तो छः हज़ार, ईयरली लेंगे तो बारह हज़ार रुपये। पेंशन का ये अमाउंट फिक्स है।
मिनिमम पेंशन जो हज़ार रुपये है प्रति माह, उसको अगर आप लेना चाहते हैं तो आपको एक लाख बासठ हज़ार एक सौ बासठ रुपये इन्वेस्ट करने होंगे। तीन हज़ार रुपये पेंशन पाने के लिए आपको एक लाख इकसठ हज़ार चौहत्तर रुपये इन्वेस्ट करने होंगे। यानी यहाँ पर समझने वाली बात यह है कि अगर आप पेंशन मंथली की जगह क्वार्टरली लेते हैं तो आपकी इन्वेस्टमेंट अमाउंट घट जाती है, जिसका इफेक्ट आता है कि आपकी ब्याज की दर बढ़कर सामने आती है। इसी तरह से दोस्तों मैक्सिमम की तरफ देखते हैं। मैक्सिमम आप इसके अंदर 15 लाख रुपए इन्वेस्ट कर सकते हैं। 15 लाख रुपए इन्वेस्ट करने पर अगर आप मंथली पेंशन चाहते हैं तो आपको 9,250 रुपये मिलेगी। लेकिन अगर आप इसी पेंशन को पूरे एक साल बाद लेना चाहते हैं तो ऐसा नहीं होगा कि 15 लाख रुपए इन्वेस्टमेंट आपने की है और उसके ऊपर आपको 9,250 गुना 12 या उसका ब्याज का दर बढ़ाया जाएगा, ऐसा नहीं होगा। इनकी जो पॉलिसी है LIC की स्कीम के अंदर वो ये है कि पेंशन का अमाउंट आपका फिक्स रहेगा, लेकिन जिस तरह से आप पेंशन डिलेड करते जाएंगे उस तरह से उसी दर से आपका इन्वेस्टमेंट अमाउंट कम किया जाएगा। पेंशन की अमाउंट को बढ़ाने की बजाय यहाँ इन्वेस्टमेंट की अमाउंट को घटाया जाता है। यानी 15 लाख की जगह आप चौदह लाख उनचास हजार छियासी रुपये डिपॉजिट करके मैक्सिमम पेंशन पा सकते हैं, जो कि है एक लाख ग्यारह हजार रुपये। मैक्सिमम डिपॉजिट आप कर सकते हैं 15 लाख, ये हम पहले बता चुके हैं। आप एक से ज़्यादा अकाउंट खोल सकते हैं, यानी अगर आपने एक PMVVY account खोला है उसके अंदर आपने मैक्सिमम 15 लाख जमा नहीं करवाया, सपोज आपने अभी 10 लाख जमा करवाया है तो आप नया अकाउंट PMVVY का खोल सकते हैं जिसमें 5 लाख और जमा करवा पाएंगे। लेकिन पहले वाले अकाउंट के अंदर अगर आप टॉप अप करना चाहेंगे, यानी अगर उसमें 10 लाख जमा करवाया था तो बाद में आप चाहें कि उसी अकाउंट के अंदर 5 और जमा करवा दें, ऐसा मुमकिन नहीं है। दोस्तों LIC की स्कीम्स के अंदर लोगों को मेन कंफ्यूजन ये होता है कि लगभग सभी स्कीम्स में उनके इंश्योरेंस साथ में मिलती है, क्योंकि LIC का नाम ही ऐसा है, सभी इंश्योरेंस प्लान्स होते हैं इसके। लेकिन प्रधानमंत्री वय वंदना योजना में आपको किसी किस्म का कोई इंश्योरेंस नहीं मिलेगा। जब स्कीम मैच्योर होगी, जब उसका टेन्योर 10 साल का पूरा होगा, सिंपली आपको आपका प्रिंसिपल अमाउंट वापस किया जाएगा, कोई उसके साथ आपको बोनस नहीं दिया जाएगा, कोई मैच्योरिटी बेनिफिट्स नहीं। सिर्फ जो 10 साल के टेन्योर के लिए आपकी चूजन फ्रीक्वेंसी थी पेंशन की, वो पेंशन आपको रेगुलर आ रही थी। जब पेंशन का टेन्योर खत्म हो गया, 10 साल का टाइम खत्म हो गया, उसके बाद आपको जो इन्वेस्टमेंट अमाउंट था वो वापस मिलेगा, उसके साथ और कोई एक्स्ट्रा बेनिफिट्स आपको नहीं दिए जाते। इस स्कीम के अंदर GST भी नहीं लगता। GST आमतौर पर सभी इंश्योरेंस प्लान्स के साथ लगता है, इसलिए यहाँ ये भी कंफ्यूजन ना रहे, GST का यहाँ कोई लेना देना नहीं है।
दोस्तों, प्रधानमंत्री वय वंदन योजना में आप एक्सटेंशन का ऑप्शन नहीं ले सकते। कोई इसमें 10 साल का टेन्योर पूरा होने के बाद अकाउंट को एक्सटेंड करने का ऑप्शन आपको नहीं मिलता। ये ऑप्शन आपको सीनियर सिटीजन सेविंग अकाउंट में मिलता है, पाँच साल, उसके बाद तीन साल आप एक्सटेंड कर सकते हैं, लेकिन PMVVY के अंदर ऐसा कोई ऑप्शन नहीं होता। ये हो सकता है कि आप 10 साल का टेन्योर पूरा होने के बाद एक नया PMVVY account open कर लें, लेकिन पुराने अकाउंट को एक्सटेंड नहीं किया जा सकता। दोस्तों, अब बात करते हैं प्री मैच्योर की, यानी कि 10 साल का टेन्योर तो बहुत लंबा है, हो सकता है पैसे की जरूरत कभी आपको पहले भी पड़ जाए, तो इस कंडीशन में आपके पास क्या ऑप्शंस हैं। प्रधानमंत्री वय वंदन योजना में सबसे पहले आपको सहूलत मिलती है 15 दिन के फ्री लुक इन पीरियड की, यानी स्कीम में इन्वेस्ट करने के बाद अगर आपको उसके कोई फीचर्स पसंद नहीं आते हैं, आपकी कोई भी मजबूरियां हैं, किसी भी रीजन को बताए बिना आप 15 दिन के अंदर बिना किसी ब्याज को लिए और बिना कोई पेनल्टी दिए उस अकाउंट को बंद करके अपना इन्वेस्टमेंट अमाउंट वापस ले सकते हैं। लेकिन ये 15 दिन का फ्री लुक इन पीरियड निकल जाने के बाद अगर आपको पैसे की ज़रूरत पड़ती है तो सिर्फ क्रिटिकल इलनेस की कंडीशन में आप ये पैसा निकाल पाएंगे। क्रिटिकल इलनेस यानी कि जहां जीवन का खतरा हो, कोई ऐसी बीमारी अगर लग जाती है आपको, आप पर डिपेंडेंट चिल्ड्रन को या फिर आपकी स्पाउस को, यानी हस्बैंड या वाइफ को, या ऐसी कोई बीमारी लगती है, तब आप इस पैसे को निकाल पाएंगे। लेकिन उसके लिए जो आपका इन्वेस्टमेंट अमाउंट है उसका 2% कटौती करके आपको बाकी रकम वापस दी जाएगी। यानी सपोज आपने 5 लाख रुपया इन्वेस्ट किया था तो आपके 2% यानी 10,000 काट के 4,90,000 रुपये आपको वापस किए जाएंगे। लेकिन इसके साथ आपको सहूलत इसमें एक और भी मिलती है कि 3 साल जब इन्वेस्टमेंट को पूरे हो चुके हैं उसके बाद आपको इसके ऊपर लोन की फैसिलिटी मिलती है। जितना भी अमाउंट आपका इन्वेस्टेड है उसका 75% तक आप लोन ले सकते हैं। लेकिन लोन लेने के बाद आपको पेंशन आनी उसकी बंद हो जाएगी। जो पेंशन की रकम है वो लोन के इंटरेस्ट के अमाउंट से एडजस्ट हो जाएगी, ना तो आपको इंटरेस्ट पे करना है ना ही आपको पेंशन आएगी। जब आपका अकाउंट मैच्योर होगा उस समय जो लोन की अमाउंट नेचुरली कुछ ना कुछ ज़्यादा होगी पेंशन अमाउंट से, तो जो वो ज़्यादा अमाउंट करके थोड़ा-थोड़ा अमाउंट बढ़ता रहेगा, वो लोन का जो इंटरेस्ट अमाउंट बनेगा वो आपके प्रिंसिपल अमाउंट में से काट करके बाकी पैसा वापस आपको दिया जाएगा। नॉमिनेशन की फैसिलिटी अवेलेबल है, आप 1, 2 या 3 नॉमिनी भी कर सकते हैं। नॉमिनी ही उसका असल हकदार होगा। नॉमिनी के बारे में वीडियोस डिटेल में आपको चैनल पर मिल जाएंगी। इनकम टैक्स की इसके बाद बात करते हैं तो प्रधानमंत्री वय वंदन योजना में यहाँ एक डीमेरिट है, डिसएडवांटेज है कि कोई इनकम टैक्स बेनिफिट आपको इसमें नहीं मिलता। 80C के लिए ये स्कीम एलिजिबल नहीं है, ना पुराने टैक्स सिस्टम में ना नए टैक्स सिस्टम में आपको कोई बेनिफिट इनकम टैक्स का नहीं मिलेगा। जो भी इंटरेस्ट इससे आपको जनरेट होता है, इंटरेस्ट कहिए या पेंशन कहिए, वो आपकी इनकम फ्रॉम अदर सोर्सेज के कॉलम में रेगुलर इनकम के अंदर आपको शो करनी होगी। जिस भी टैक्स ब्रैकेट के अंदर आप आएंगे उसके हिसाब से आपको उसके ऊपर टैक्स पे करना होगा।
इस पर टीडीएस की क्लॉज लागू नहीं होती है। प्रधानमंत्री वय वंदना योजना में आपने चाहे मैक्सिमम 15 लाख अमाउंट इन्वेस्ट किया है, कितना भी आपका इंटरेस्ट आ रहा हो, टीडीएस नहीं काटा जाएगा। इसकी मैच्योरिटी अमाउंट पर भी किसी किस्म का कोई जीएसटी, कोई इनकम टैक्स कुछ नहीं लगता है। अगर अकाउंट होल्डर की डेथ होती है और पैसा नॉमिनी को ट्रांसफ़र किया जाता है तो नॉमिनी के लिए भी कोई टैक्स नहीं एप्लीकेबल है। नॉमिनी को वो रकम as a gift, as a gift free from income tax, GST, everything, free gift के रूप में वो रकम मिलती है। जो इंटरेस्ट अमाउंट की बात है और उस पर लगने वाले टैक्स की बात है, सीनियर सिटीजन्स के लिए जो इनकम टैक्स की क्लॉज है एग्जेम्पशन की, यानी कि जो आजकल पचास हज़ार रुपये तक के बेसिक इंटरेस्ट की जो बैंक इंटरेस्ट है या एलआईसी का इंटरेस्ट है, उसके ऊपर जो छूट चल रही है पचास हज़ार रुपये तक की, वो तो आपको इसके अंदर भी मिलेगी ही। दोस्तों, फिर भी अगर आपके कुछ सवाल हैं तो नीचे कमेंट बॉक्स में जाकर ज़रूर पूछिएगा। चैनल के साथ बने रहिए, चैनल का सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिए। सब्सक्राइब करने का फ़ायदा आपको ये मिलेगा कि आपको रेगुलर अपडेट्स हमारे चैनल से मिलते रहेंगे। different moods को देखने के लिए धन्यवाद। Thank you.